कंफर्टेबल एंड ब्यूटीफुल सी स्लीव का डिज़ाइन बनाने के लिए पहले तो हम अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग स्लीव को कट कर लेंगे। मैंने स्लीव की बॉटम से साढ़े पाँच इंच चौड़ाई रखी है। अपने अकॉर्डिंग आप इसकी चौड़ाई रख सकती हैं और लंबाई हमने इसकी साढ़े उन्नीस इंच रखी है। स्टिच होने के बाद साढ़े अठारह इंच हमारा लंबाई का फैब्रिक रह जाएगा। सेम प्रिंट का हमने एक और फैब्रिक लिया है जो हम अपनी स्लीव के साथ स्टिच करेंगे। इसकी लंबाई मैंने साढ़े पाँच इंच रखी है और चौड़ाई स्लीव के अकॉर्डिंग रहेगी। स्लीव के बैक साइड से हमें अपने इस फैब्रिक को इस तरह से रख के स्टिच करना है। ऐसे फोल्ड करके हम इस एंगल पर रखेंगे इसे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। स्लीव के साथ हम कॉलर वाला डिज़ाइन बनाएंगे तो हम एक फैब्रिक ज़रूर अटैच करेंगे इसमें बैक साइड से। इससे डिज़ाइन काफ़ी फिनिशिंग के साथ और अच्छा बनता है। स्लीव को अब हम सेंटर से फोल्ड करेंगे और जो साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हम कट कर लेंगे। अब जितना भी लंबा आप स्लीव के कॉलर का डिज़ाइन बनाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग एक मार्किंग कर लें। तो मैं यहाँ पर छः इंच कम से कम रखूँगी और जब स्टिच हो जाएगा यह तो साढ़े पाँच इंच आ जाएगा। अपने अकॉर्डिंग आप इसकी लंबाई रखें। अब यहाँ तक गाइज हम अपनी स्लीव की फिटिंग लगाएंगे। डबल सिलाई आपको नीचे की साइड लगानी है। सिलाई को डबल करके आप लॉक कर लें ताकि यह खुले ना। अब जहाँ तक हमने इस फिटिंग की सिलाई लगाई है उससे हम आधा इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक रखेंगे और जो साइड का फैब्रिक होगा उसे हम कट कर लेंगे। यहाँ पर हम लेस को जब स्टिच करेंगे तो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारा ज़्यादा हो जाएगा, जो काफ़ी मोटा हो जाता है और उसमें अच्छे से फिनिशिंग भी नहीं आती है। तो इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हम इस तरह से कट करेंगे। अब नीचे की साइड हम इसमें सर्कल की मार्किंग करेंगे। ज़्यादा भी आपको कर्व शेप नहीं देनी है, थोड़ा सा कर्व शेप देते हुए हम इस फैब्रिक को कट करेंगे। अब इस फैब्रिक के साथ गाइज हम लेस को स्टिच करेंगे। मैंने ब्लैक कलर की कटवर्क शेप की लेस ली है, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग आप लेस को ले सकती हैं। अब हमें अपनी स्लीव को इस तरह से खोल के रखना है और एक साइड से लेस को स्टिच करते जाना है। जहाँ तक हमने फिटिंग की सिलाई लगाई थी उससे हम आधा इंच ऊपर की साइड रखते हुए ही लेस को स्टिच करेंगे। लेस के फ्रंट एंगल को हम अंदर की तरफ ही रखेंगे इस तरह से और किनारी किनारी पर सिलाई लगाते जाएंगे। साइड में आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक भी रखना है जो हमारा सिलाई में जाएगा। और स्टेप बाय स्टेप करते हुए हम पूरी स्लीव पर इसी तरह से इस लेस को स्टिच करेंगे। आज का डिज़ाइन बहुत ही सिंपल है और ब्यूटीफुल भी है। इस तरह के डिज़ाइन ड्रेस के साथ काफ़ी ब्रांडेड भी लगते हैं। रेडीमेड फैब्रिक के साथ गाइस इस तरह की स्लीव बहुत ज़्यादा चल रही है। अगर आपने अभी तक इस तरह की स्लीव नहीं बनाई है तो ज़रूर ट्राई करें।
पूरी स्लीव को हम इसी तरह से लेस के साथ स्टिच करेंगे। दूसरी साइड भी हमें ठीक इसी तरह से स्टिच कर लेना है। सिलाई के जस्ट साइड साइड ही हम सिलाई को लगाएंगे यहाँ पर, ताकि फिनिशिंग आए और लेस परफेक्ट शेप के साथ लगे। अब स्लीव के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कवर करने के लिए मैं एक और फैब्रिक लूँगी। इस फैब्रिक की चौड़ाई मैंने डेढ़ इंच रखी है। अब यहाँ पर हम स्लीव को रखेंगे इस तरह से फैब्रिक के साथ। फैब्रिक को हमें ऐसे रखना है और इसके जस्ट ऊपर हम बैक साइड से करते हुए स्लीव को रखेंगे। और अंदर की तरफ का जो हमारा लेस का फैब्रिक होगा, यानी हमारी लेस और एक्स्ट्रा फैब्रिक दूसरी साइड का, उसे हम एक साइड करेंगे ताकि यह इसके साथ स्टिच ना हो जाए। और जहाँ पर गाइज हमने सिलाई लगाई थी उसके जस्ट ऊपर ही हमें सिलाई को लगानी है। इस तरह से हम दोनों फैब्रिक को एक साथ रखेंगे और सिलाई के जस्ट ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। गाइज अगर आप स्लीव एंड ट्राउज़र से रिलेटेड और डिज़ाइंस देखना चाहती हैं तो चैनल पर विजिट करें। चैनल पर आपको सभी तरह के डिज़ाइंस मिल जाएंगे। नेक डिज़ाइन से रिलेटेड वीडियोस भी मैंने चैनल पर अपलोड की है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। दूसरी साइड भी हम ठीक इसी तरह से स्टिच करेंगे इसको। दूसरी साइड का फैब्रिक हम एक साइड करेंगे ताकि यह इसके साथ स्टिच ना हो जाए। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम ऐसे कट कर लेंगे और जो हमने फैब्रिक पट्टी लगाई है उसे हम बैक साइड में फोल्ड करेंगे। सीधी करने के बाद स्लीव का एंगल कुछ इस तरह से दिखेगा। यह स्लीव का कॉर्नर होगा जो कितनी फिनिशिंग के साथ बना है, आपको भी इसी तरह से बनाना है, तभी आपकी स्लीव काफ़ी अच्छी लगेगी। अब फैब्रिक पट्टी को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो गाइस तुरपाई भी कर सकती हैं अगर आपको सिलाई नहीं लगानी है। साथ ही गाइज अगर आप हमारे YouTube channel the sewing room पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और पूरे फैब्रिक पट्टी पर इस तरह से हमने बैक साइड में रखते हुए सिलाई को लगा लिया है। यहाँ पर भी हम दोनों साइड के फैब्रिक को एक साथ स्टिच करेंगे ऐसे, और पूरा बैक साइड का फैब्रिक इस तरह से स्टिच होगा और यह हमारी स्लीव की फ्रंट साइड रहेगी। अब चलिए हम पहन के भी आपको दिखाते हैं कि स्लीव का लुक कैसा आया है। तो गाइज I think आपको स्लीव का यह ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन पसंद आया होगा जो बहुत ही अच्छा है और कॉलर के साथ इस तरह की स्लीव काफ़ी अच्छी लगती है। तो गाइज अगर आप भी कोई सिंपल सूट बना रही हैं तो इस तरह का डिज़ाइन ज़रूर ट्राई करें।